हेलो, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन्स को लेकर क्या अपडेट है, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और साइंस की हम क्लोजिंग कट ऑफ के बारे में बात करने वाले हैं कि जो लास्ट ईयर जो कट ऑफ गई है वो लास्ट क्या गई है, ये भी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसे डी यू एडमिशन्स को लेकर जो है काफ़ी डाउट्स आ रहे हैं। क्या डाउट्स आ रहे हैं कि डी यू में जो एडमिशन 2021 में होने हैं वो मेरिट बेसिस पर होने हैं या फिर सी you set होना है। तो देखिए आर्टिकल्स में जो है क्या अपडेट है ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। DU admission 2021, every year the college affiliated to DU declare cut off for various program and candidate meeting the cut off apply to the respective college. The DU cut off marks are the percentage marks obtained by the student in class 12th board exam. जैसे कि आप लोगों को पता है कि जो दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन्स होते हैं, हम ये भी यूजी कोर्स की बात कर रहे हैं, तो यहाँ जो एडमिशन्स होते हैं दो तरीके के होते हैं। एक तरीके से अगर हम बात करें मेरिट बेसिस पे, एंड सेकंड जो होता है जिन कोर्सेज में एंट्रेंस टेस्ट होता है, ठीक है। तो एंट्रेंस टेस्ट के बहुत लिमिटेड कोर्स हैं और अगर हम बात करें ज़्यादातर कोर्सेज जो हैं वो हैं मेरिट बेसिस पे। अब मेरिट बेसिस पे जो एडमिशन्स होते हैं, अब डाउट क्या आ रहा है कि कहीं इस ईयर सी you set ना हो जाए। अब फाइनली अपडेट क्या है, अभी उसके रिगार्डिंग ऑफिशियली कोई स्टेटमेंट नहीं आई है। एडमिशन प्रोसेस कब तक शुरू हो सकता है, देखिए the University of Delhi is expected to begin the UG admission process from July 15। हो सकता है आपके जो है फॉर्म जुलाई 15 तक आ जाएं या फिर उससे पहले भी आ सकते हैं। और जो एप्लीकेशन प्रोसेस आपका रहने वाला है वो रहने वाला है ऑनलाइन, ठीक है। However the DU UG admission process might change this year. देखिए following the cancellation of class 12th board exam across several board including the CBSE, CISCE, the university might conduct the CU set to admit student to the UG program or consider the pass percentage of 12th board exam. तो देखिए CU set होगा नहीं होगा इसका कोई कंफर्मेशन नहीं है, ठीक है, ये कंसीडर किया जा सकता है। अब ये कंसीडर करने की बात क्यों कही जा रही है, इसलिए कही जा रही है क्योंकि जैसे कि आप लोगों को पता है कि जो बोर्ड एग्जाम्स कैंसिल हो गए हैं, चाहे हम सीबीएसई बोर्ड की बात कर लें, चाहे हम अदर स्टेट्स की भी बोर्ड की बात कर लें, तो ज़्यादातर जो है बोर्ड एग्जाम्स कैंसिल हो गए हैं। इस वजह से जो है सी you set की बात चल रही है, ठीक है। तो उसके रिगार्डिंग अभी क्या अपडेट है, अभी कोई अपडेट उसके रिगार्डिंग नहीं है। अगर हम बात करें last closing cut off from last year, अगर हम बात करें किरोड़ीमल कॉलेज की, तो किरोड़ीमल कॉलेज की आप यहाँ पे देख सकते हैं फिजिक्स की कट ऑफ, लास्ट बोटैनी की, स्टैटिस्टिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं लेडी श्री राम कॉलेज की, फिर हिंदू कॉलेज की। हिंदू कॉलेज की अगर हम बात करें केमिस्ट्री 97%, जूलॉजी 96.33%, फिजिक्स 99.33% और मैथमेटिक्स 97.75%। ऐसे ही आप यहाँ पे ये रामजस कॉलेज की भी देख सकते हैं।
Physical science with computer science, mathematics 96%, physics 95.66%। तो आप ये देख सकते हैं। DU ऑफिशियल देखिए, however said that discussion will be held with the admission committee and the academic council of the university to finalize the process of admission to UG course on June 2nd. जैसे कि the acting vice chancellor PC Joshi ji said that Delhi University will adjust its admission process to the extraordinary situation without compromising on merit and added that CUSAT can be a good method. तो CUSAT जो है एक अच्छा मेथड हो सकता है क्योंकि बोर्ड एग्जाम्स आपके कैंसिल हो गए हैं, लेकिन होगा या नहीं होगा ये ऑफिशियली अभी कुछ अपडेट नहीं आया है। हो सकता है हो भी जाए, हो सकता है नहीं भी हो। अगर हम बात करें CUSAT होने के चांसेस क्या हैं, तो चांसेस अभी इसलिए भी कम है, और अगर CUSAT होता भी है तो आपको सफिशिएंट टाइम दिया जाएगा। तो अगर हम बात करें CUSAT हो सकता है या नहीं हो सकता, ये अभी कोई भी कुछ नहीं कह सकता, पर हाँ चांसेस यही है कि CUSAT इस ईयर होने के चांसेस बहुत ही कम हैं। ठीक है, थैंक यू।